नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर। दोस्तों, हम इस वीडियो में उत्तर प्रदेश का जो बजट है 2024-25 का, उसको हम इसमें डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये जो डॉक्यूमेंट है मैंने लिया है, गवर्नमेंट की साइट से ही लिया हुआ है। इस बार उन्होंने जो है ये डॉक्यूमेंट खुद प्रस्तुत किया है बहुत ही अच्छे तरीके से पिक्टोरियल फॉर्म में, मतलब जैसे कि जो योजनाएँ हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, उसमें कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं। मतलब जिस प्रकार आप देखते हैं कि परीक्षाओं में प्रश्न ऐसे आते हैं और जो कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से और पिक्टोरियल फॉर्म में दिया गया है, उसको हम इस पूरे डॉक्यूमेंट में देखेंगे और डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें तो जो ये बजट का साइज है वो 7.36 लाख करोड़ है, ठीक है। कितना है? 7.36 लाख करोड़, ठीक है। जो कि दोस्तों अगर हम बात करें तो पिछले जो बजट है उसके अपेक्षा 6.7% की इंक्रीज है, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए कि जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो 5.33 लाख करोड़ है। कैपिटल एक्सपेंडिचर दोस्तों वो 2.04 लाख करोड़ है। कैपिटल आउटले की बात करें तो वो 1.55 लाख करोड़ है। ये दोस्तों यह बात करिए एक्सपेंडिचर का पार्ट है, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रिसीप्ट का, मतलब दोस्तों ये एक्सपेंडिचर इतना खर्चा करना है और जो दोस्तों ये रिसीप्ट है मतलब क्या है, ये इतना इनको प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों प्राप्त कितना हुआ है टोटल 7.21 लाख करोड़, ठीक है। और ये कुछ नीचे आप देख सकते हैं कुछ चीज़ें हैं, उसको आप देख लीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वही हम इसमें मेनली डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर हम बात करें तो जो है जो पैसा जो है सबसे ज़्यादा कहाँ से आता है, देखिए दोस्तों यहाँ पे three thirty seven point one percent जो है दोस्तों ये क्या है, thirty seven point one percent क्या है दोस्तों, ये है स्टेट का ओन टैक्स रेवेन्यू, ठीक है। तो जो स्टेट का ओन टैक्स मतलब उनका खुद का जो रेवेन्यू है वहाँ से 37.1% है, ठीक है। तो और बाकी देखेंगे यहाँ पर आप दोस्तों कि सेंट्रल टैक्स ट्रांसफर कितना है, 30%। दूसरा मद ये है सबसे ज़्यादा। दोस्तों अगर बात करें कि रूपी सबसे ज़्यादा कहाँ जाता है, यहाँ देखिए आप दोस्तों कि 21%, 21% दोस्तों क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर, ठीक है। क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर सबसे ज़्यादा जो है जाता है किस पे, 21%, ठीक है। यहाँ पे बाकी और जितने मद हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे दिया हुआ है। दोस्तों हमारा अगला क्या है, यहाँ पर देखिए आप कि कैपिटल आउटले की अगर हम बात करें तो उसमें कितना मतलब कितना कितना इंक्रीज हुआ है अगर हम देखें तो कैपिटल मतलब कि जो है जो अधोसंरचना है, जैसे कि जो विद्यालय है, जो, जो अस्पताल है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर मेनली रोड रेलवेज मतलब जो चीज़ें होती हैं उसमें जो है कितना कैपिटल कितना इंक्रीज हुआ, तो वो 6.19% का इंक्रीज हुआ है। रेवेन्यू सरप्लस मतलब क्या है दोस्तों, रेवेन्यू सरप्लस देखिए यहाँ पर ये जीएसडीपी का कितना है, कितना है देखिए दोस्तों यहाँ पे रेवेन्यू सरप्लस 2.97% इतना मतलब कह सकते हैं कि जीएसडीपी मतलब जो स्टेट का जो जीडीपी होता है उसका जो है रेवेन्यू सरप्लस बात करें तो 2.97% है, ठीक है। दोस्तों यहाँ फिस्कल डेफिसिट की बात करें जो कि देखिए यहाँ पे कितना है दोस्तों, ये है 3.46% है, मतलब जो ये F R B M limit है 3.5 उसके अंदर ही है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
दोस्तों यहाँ पर देखिए डेट कितना है, मतलब जो स्टेट का जीडीपी है वो डेट कितना है, कितना मतलब कर्जा है। तो दोस्तों 8.17 लाख करोड़ है, जो कि 32.7% है, ठीक है, 32.7% है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर देखिए अगला क्या है, अगला क्या है दोस्तों कि जो नई स्कीम्स हैं उसमें बजट में जो कि मतलब इंक्लूसिव ग्रोथ मतलब समावेशी विकास के लिए जो है जो नई स्कीम्स जो है लाई गई हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन कौन सी हैं कि यूथ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और विमेन एम्पावर, मतलब जो युवा हैं और कह सकते हैं कि रोजगार को सृजित करने के लिए और जो महिलाओं मतलब महिला सशक्तिकरण करने के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान, रोजगार प्रोत्साहन कोष, ठीक है, रोजगार रोजगार प्रोत्साहन कोष किया गया, जिसमें जो यूथ है उनकी ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी और जो डोमेस्टिक और ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज है उसको टैप करने के लिए मेनली, ठीक है। और दूसरा क्या है दोस्तों यहाँ पे, दूसरा क्या है, national institute of fashion technology का स्टैब्लिशमेंट किया जाएगा, ठीक है। ये कहाँ पर किया जाएगा आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कहाँ पर किया जाएगा। दोस्तों अगला क्या है, अगला है टू मेगा गवर्नमेंट आईटीआईज और अपग्रेडेशन ऑफ 69 आईटीआई, मतलब कि दो मेगा गवर्नमेंट आईटीआईज बनेंगे और 69 जो आईटीआईज हैं उसको एक तरीके से अपग्रेड किया जाएगा। और दूसरा क्या है दोस्तों यहाँ पे स्पोर्ट्स साइंस और इंजरी सेंटर भी जो है उसकी स्थापना की जाएगी। मुख्यमंत्री कार्य कन्या सुमंगला जो योजना है उसमें जो है जो इस समय राशि पंद्रह हजार है वो बढ़ाकर जो है पच्चीस हजार कर दी गई है। अगला क्या है कि सीनियर सिटीजन वेलफेयर फंड की भी जो है स्थापना की बात की गई। तो इतना दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि चीज़ें इसमें की गई। अगला क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात करें और इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करें तो Bundelkhand industrial development authority BIDA, जैसे कि जो नोएडा है, ठीक है, उसी प्रकार गोरखपुर का भी देखिए गीडा है, उस प्रकार बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है उसको उसी तर्ज पर डेवलप किया जाएगा, उसको जो है बीडा नाम दिया गया है। एफडीआई पॉलिसी 2023 के दोस्तों इसमें जो है फॉर्चून 500 एक मतलब मैगजीन है जो कि निकालती है कंपनीज, तो उसके लिए जो है एफडीआई पॉलिसी जो है 2023 जो है आ, सरकार ने लॉन्च किया हुआ है। सेमीकंडक्टर पॉलिसी भी 2023 में लॉन्च किया था। 60 किलोमीटर का नया लिंक एक्सप्रेसवे जो कि आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को जो है कनेक्ट करेगा, ठीक है, ये भी जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्या है, budget provision for urban storm water drainage programme, मतलब जो urban storm water drainage programme मतलब जो शहर में नालियां होती हैं उसको एक तरीके से चैनलाइज करना, उसको हार्वेस्ट करना, ठीक है, उसको एक तरीके से पेयजल बनाना, ये जो है मेनली इसमें बजट में प्रोविजन किया गया है। अगला क्या है, अगला जो है इंक्लूसिव ग्रोथ के लिए कुछ नई स्कीम्स लाई गई है। रिसर्च और इनोवेशन में क्या है दोस्तों, यूज ऑफ ए एल मतलब ए आई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एम एल मतलब Machine learning, state of the art technology in government departments में ऐसा मतलब बता रहे हैं इनोवेशन करने के लिए, और एआई सेंटर और सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एस्टैब्लिश किए जाएँगे। फिर क्या है, strengthening of statistical system, setting of online data storage, cloud storage facility, मतलब क्लाउड स्टोरेज जो आप देखते हैं गूगल ड्राइव वगैरह होता है, आईपैड में देखेंगे आई क्लाउड होता है, तो वो सब जो है इस तरीके से डेवलप किया जाएगा for one trillion dollar goal. मतलब एक ट्रिलियन जो डॉलर जानते हैं कि जो सरकार ने लक्ष्य रखा है 2027 तक, अगर मैं सही हूँ तो उसमें एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी जो है ये 2025 मेरे ख्याल से, अगर मैं मेरे ख्याल से गलत दो हज़ार पच्चीस तक जो है ये टारगेट किया है कि जो स्टेट स्टेट की जो इकोनॉमी है उसका जो स्ट्रेंथ है वो वन ट्रिलियन डॉलर अचीव करना है। तो उसी की दिशा में ये सब कदम जो है रिसर्च और इनोवेशन में उठाए जाएँगे। अगला क्या है, school of medical research and technology, जो कि 500 बेड का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल होगा। कहाँ पर? आईआईटी कानपुर में। ये भी एक इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों टूरिज्म और कल्चर सेक्टर में क्या किया जाएगा, देखिए यहाँ पे थीम बेस्ड जो है इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज जो है बनाई जाएँगी। कहाँ कहाँ पे? अयोध्या में, काशी में, मथुरा वृंदावन में, नैमिषारण्य में, यहाँ ये कहाँ दोस्तों, ये जो है सीतापुर में नैमिषारण्य, विंध्यवासिनी धाम में, देवी पाटन, नाथ कॉरिडोर, जो बरेली का है नाथ कॉरिडोर, ठीक है। देवी पाटन दोस्तों कहाँ पे है? ये गोंडा में है। फिर बरेली देखिए यहाँ पे नाथ कॉरिडोर। अगला क्या है दोस्तों, जो कुंभ म्यूजियम बनाया जाएगा प्रयागराज में, ठीक। एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर में कौन कौन सी नई नई योजना है, कौन कौन से नए इनिशिएटिव जो है बजट में अनाउंस किए गए हैं दोस्तों। मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना, राज्य कृषि विकास योजना, hundred percent power tariff subsidy दी जाएगी जो जो प्राइवेट ट्यूबवेल्स हैं उनके लिए, ठीक। अगला क्या है कि increase of twenty rupees per quintal in S A P of sugar cane. देखिए एक होता है एफ आर पी मतलब फेयर एंड रेम्यूनरेटरी प्राइजेस, और एस ए पी मतलब ये स्टेट जारी करता है शुगर केन, उसके लिए जो है पर क्विंटल ट्वेंटी रुपीज बढ़ाने की बात की गई है, ठीक है। मुख्यमंत्री माइनर इरिगेशन योजना, जो माइनर इरिगेशन होता है, ठीक है, उसके लिए भी योजना जो है ये लाए। माइनर इरिगेशन मतलब दोस्तों क्या है दोस्तों, जो स्प्रिंकलर होता है इरिगेशन, ठीक है, जो कि काफ़ी जो वेस्टर्न यूपी है वहाँ पे पानी की थोड़ा कमी होती है, तो उसके लिए जो है माइनर इरिगेशन कुछ उसके लिए भी योजना सरकार लाई है। अगला क्या है कि organic culture lab, tissue lab, agri tourism centre, agri tourism centre भी जो है बनाए जाएँगे। दोस्तों अब यहाँ पे देखिए कुछ फाइनेंशियल इंडिकेटर्स दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार कंसिस्टेंट इकोनॉमिक ग्रोथ जो है हुआ है हायर देन 14%, मतलब पैंडेमिक के बाद देखेंगे तो मतलब 14% से ज़्यादा जो है जो ग्रोथ रेट जो है वो दर्ज की गई है। यहाँ पर देखिए कुछ आंकड़े दिए हुए हैं, उसको आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर देखिए रिसीट बता रहे हैं टैक्स रेवेन्यू में कितना हुआ है, फिर स्टेट का ओन टैक्स रेवेन्यू किस प्रकार बढ़ा है यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर किस प्रकार बढ़ा है, एक ट्रेंड है, आप उसको जो है देख सकते हैं, इसको आप मेंस आंसर राइटिंग में भी लिख सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर आते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो डिपार्टमेंट्स हैं उसमें कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं, ये जो है कभी कभी पूछ लेते हैं कि सबसे ज़्यादा है सबसे कम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन में दोस्तों जो है छिहत्तर हज़ार पैंतीस लाख पैंतीस करोड़, ठीक है, छिहत्तर हज़ार पैंतीस करोड़ रुपए एलोकेट किए गए सबसे ज़्यादा, ठीक है, किसमें? प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन में। फिर उसके दोस्तों क्या है, एनर्जी है, फिर पुलिस डिपार्टमेंट है, फिर उसके दोस्तों पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आंकड़े दिए हुए हैं, आप इसको देख लीजिए, कभी-कभी मिलान करने के लिए ऐसा पूछ लेते हैं। पिछले साल है जो है पीसीएस प्रीलिम्स में एक ऐसा क्वेश्चन आया था, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये सारी चीज़ें दी गई हैं दोस्तों हमारा। अब देखते हैं अगला जो कि स्कीम्स में जो मतलब जो स्कीम्स हैं उसमें कितने पैसे एलोकेट किए हैं, सबसे ज़्यादा कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं वो हम इसमें देखते हैं। यहाँ पर देखिए पहले आप नीचे से ऊपर तक देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं सबसे ज़्यादा पैसे एलोकेट किसमें किए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने देख लिया दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे देखिए जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन में सबसे ज़्यादा पैसे एलोकेट किए गए हैं बाईस हज़ार करोड़, ठीक है। यहाँ देखिए बाईस हज़ार करोड़ सबसे ज़्यादा पैसे जल जीवन मिशन में एलोकेट किए हैं, जो कि टैप वाटर कनेक्शन प्रोवाइड कराने का लक्ष्य रखा गया है। उसके बाद दोस्तों जो है अगर देखें तो इक्कीस हज़ार तीन सौ दस करोड़ रुपए जो है सर्व शिक्षा अभियान के लिए एलोकेट किए गए हैं, ठीक। तो ये जो दो मुख्य सबसे ज़्यादा जो है पैसे एलोकेट किए गए हैं वो आप ध्यान दीजिए। बाकी जो योजनाएँ हैं उसको भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, ठीक है, तो क्योंकि वो भी ऐसा मिलान करने के लिए पूछ लेते हैं, तो आप अपने हिसाब से अनुसार इसको नोट्स के फॉर्म में बना सकते हैं, ठीक है। आईसीडीएस में देखिए दोस्तों पाँच हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए किया गया गया है। अमृत टू पॉइंट ओ में जो दोस्तों यहाँ पे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड दिया गया है, करोड़ रुपए दिया गया है, ठीक है। अब कुछ नए बजट इनिशिएटिव जो ग्रीन बजट के उसमें कह सकते हैं कि किए गए हैं, तो जो ग्लासगो में जो कॉप छब्बीस हुआ था उसमें पीएम मतलब प्रधानमंत्री ने हमारे पंचामृत करके मतलब एक कमिटमेंट दिया था, उसके उसी के लिए मतलब यहाँ पे देखेंगे तो first state in India with green tagging budgetary estimate, मतलब इसमें बता रहे हैं कि जो बजटरी एस्टिमेट मतलब बजट में एस्टिमेट किया था ना कि इतना पैसा एलोकेट किया गया, इतना पैसा दिया जाएगा, इतना पैसा जो है प्राप्त हो सकता है, तो उसमें जो है ग्रीन टैगिंग जो है की जाएगी। ग्रीन टैगिंग मतलब क्या है, हर चीज़ को एक तरीके से देखा जाए तो उसका जो इन्वायरमेंट फैक्टर है उसमें ऐड किया जाएगा, उसमें ऐड करके बताया बताया गया है, एस्टिमेट किया गया है। तो ये पहला स्टेट यूपी हो गया, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप ध्यान दीजिएगा, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, इसको आप मेन से भी लिख सकते हैं। अगला क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसे पॉइंट दिए गए हैं जिसको आप अपने मेन्स में लिख सकते हैं, ठीक। पाथ ब्रेकिंग स्टेप्स जो है और इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं ये आप देख सकते हैं, और इसको आप अपने मेन्स में बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सोलर एनर्जी पॉलिसी 2022 में आई थी, स्टेट बायो एनर्जी पॉलिसी 2022 में आई थी, ईवी मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी को भी 2022 में आई थी, enhancing biodiversity Namami Gange initiative, green energy corridor, ये सब कुछ ऐसे ग्रीन इनिशिएटिव हैं जो लिए गए हैं उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। तो ये सब इसमें चीज़ें मेंशन की गई हैं, आप इसको अपने मेन्स में बहुत अच्छे तरीके से नोट कर सकते हैं। अगला क्या है, की फोकस एरिया जो है जो सोशल उसमें जो है किए गए हैं। देखिए यहाँ पर देखें तो पाँच करोड़ से ज़्यादा लोग जो है पावर्टी से उनको अपलिफ्ट किया गया है यूपी में, ठीक है। और अगर हम देखें तो दोस्तों 35 लाख फार्मर्स से ज़्यादा, जो पैंतीस लाख से ज़्यादा लोग जो फार्मर्स हैं उनको पल्सेस और ऑयल सीड किट्स जो है प्रोड्यूस की मतलब दे, दी गई है, ठीक है। मुख्यमंत्री आवास योजना में मतलब दो लाख से ज़्यादा कहते हैं हाउसेस प्रोवाइड की गई सब चीज़ें आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। जो कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसको आप अपने मेन आंसर में ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए तो 45 डिस्ट्रिक्ट जो है आ, में जो है अगर बात करें तो छाछठ मेडिकल कॉलेजेस बन गए हैं, जो कि मतलब एक जनपद और एक मेडिकल कॉलेज योजना के अंतर्गत बनाए जा रहे हैं और भी अभी सारे जो जनपद है वहाँ बनाए जाएँगे, ठीक। यहाँ पे देखिए ऐसे कुछ चीज़ें हैं जो भी आप अपने मेन आंसर राइटिंग दे सकते हैं। फिर यहाँ पर देखिए अगला क्या है, अगला दोस्तों क्या है कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में कौन कौन से मतलब यूपी देखें तो किस किस इसमें कह सकते हैं कि किसमें फर्स्ट रैंक पे है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में फर्स्ट रैंक पे है, प्रधानमंत्री जनधन योजना में फर्स्ट रैंक पे है, पीएम स्वनिधि, पीएम स्वनिधि जो स्ट्रीट वेंडर की मेरे ख्याल से जो स्कीम है अगर आपको याद आ रहा होगा उसमें भी पहले पे है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में पहले पे है, प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना में पहले पे है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना दोस्तों ये दूसरे पे है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा। अगला क्या है कि जो डीबीटी मतलब जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर होता है, ठीक है, उसमें दूसरे पोजीशन पे है, ठीक, ये भी काफ़ी अच्छी, काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है। अब यहाँ पर देखिए कि बजट एलोकेट कितना इसमें किया गया है, जो जेवर पे, जेवर में सबसे मतलब एशिया का सबसे बड़ा जो एयरपोर्ट बन रहा है उसके लिए एक हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं, ठीक है। और एन आर एच एम मतलब जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन 2005 से चल रहा है उसके लिए 7,350 करोड़ किए गए हैं। और चाहे चौदह जो नए मेडिकल कॉलेजेस बनने हैं उसके लिए जो है नौ सौ चौंसठ करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं। और जो उद्यम पोर्टल है उसमें कितने एम एस एम ईज कह सकते हैं कि रजिस्टर हुए हैं दोस्तों, वो 22 लाख एम एस एम ईज हैं, जो कि मेरे ख्याल से पूरे इंडिया सबसे ज़्यादा है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। और देखिए यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स की बात करें 2019 में यूपी की रैंक थी 11, जो बढ़ के मतलब अच्छी रैंक इंप्रूव हो गई है और वो सेवेंथ हो गई है। लीड्स जो लॉजिस्टिकल ईज ऑफ जो डूइंग इंडेक्स है उनका, तो उसके, उसके मतलब उसके अनुसार जो है बात करें 2019 में तेरहवीं रैंक थी, जो कि इम्प्रूव होकर 2022 में छठवीं हो गई है। मर्केंडाइज एक्सपोर्ट की बात करें दोस्तों 2019 में ग्यारहवीं रैंक थी और इम्प्रूव होकर 2022 में सातवीं हो गई है। देखिए अगला क्या है, सोशल आउटकम में क्या क्या मतलब इम्प्रूवमेंट हुआ है, तो यहाँ देखिए अब पीएम जो आवास योजना है उसके अंतर्गत कितने घर बनाए गए हैं, मेडिकल कॉलेज जो है कितने हो गए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन जो है 2018 में 14.2 परसेंट था, जो कि बढ़ के दोस्तों 32.1 परसेंट हो गया 2023 में। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर सकते हैं। 2017 में देखिए दोस्तों यहाँ पे टैप वाटर सप्लाई थी घर घर में, दोस्तों 2017 में ये जो है 2.0 परसेंट था, जो कि 2023 में दोस्तों ये बहत्तर दशमलव जीरो सात प्रतिशत हो गया, जो काफ़ी अच्छी इम्प्रूवमेंट कह सकते हैं कि है, ठीक।
देखिए फिजिकल आउटकम में जो एक्सप्रेस वे की लेंथ बड़ी है, एयरपोर्ट जो दोस्तों यहाँ पे चार थे उन्नीस हो गए हैं, मेट्रो रेल का लिस्टेंस बड़ी है, इंस्टॉल कैपेसिटी और जो पावर है दो दो हज़ार तेईस में दोस्तों अगर हम बात करें तो उनतीस हज़ार नौ सौ बारह मेगावाट है, ठीक है। तो उनतीस हज़ार नौ सौ बारह मेगावाट है, ये ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो है मैंने आपको बताया है। प्री और मेंस में इसका उसके अनुसार जो है आप प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।